Guys welcome to my channel. आज मैं आपके बालों के लिए बहुत ही बेहतरीन हेयर मास्क लेकर आई हूँ, जो कि आपके बालों को मज़बूत बनाएगा, सिल्की शाइनिंग बनाएगा और हमारे बालों को जड़ों से मज़बूत करेगा, हमारे बालों को प्रोटीन देगा। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए दो Hibiscus के फ्लावर और पाँच छः पत्ते और चार से पाँच चम्मच दही। दही हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि हमारे बाल प्रोटीन से बने हुए होते हैं और हमें हमारे बालों को प्रोटीन ज़रूरी होता है कि हम उसे समय समय पर प्रोटीन दें। दही में मिनरल्स और विटामिन्स पाए जाते हैं। दही में vitamin A, B, calcium, iron, potassium, phosphorus भरपूर मात्रा में होते हैं। ये सब हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। एक छोटे से जार में हम Hibiscus के फ्लावर, पत्ते और तीन से चार चम्मच दही को लेकर बिल्कुल बारीकी से इसे पीस लेना है। अगर आपको थोड़ा सा तो आप इसमें थोड़ा सा पानी इंक्लूड कर सकते हैं या फिर एक दो चम्मच और दही ही ले सकते हैं। इस हेयर मास्क को हम अपने स्कैल्प पे लगाएँगे। ये हमारे स्कैल्प को अपने हमारे बालों को मज़बूत करता है, साथ ही बहुत ही ज़्यादा सिल्की और शाइनी बनाएगा। ये हमारे बालों को प्रोटीन देगा। ये मास्क हमारे बालों को पोषण देगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं बिल्कुल बारीकी से पीस ली हूँ। अब हम इसे एक बॉल में निकालेंगे और इसे चम्मच से अच्छे से फेंट कर और फिर हम अपने स्कैल्प पे लगाएंगे। हमें सबसे पहले अपने स्कैल्प पे ही लगाना है। अगर आपको बालों के लिए नहीं बचे तो कोई बात नहीं। इस मास्क को एक घंटे के लिए लगाकर छोड़ दीजिए और उसके बाद फिर हल्का गुनगुने पानी से अपने बालों को अच्छे से वॉश कर लीजिए। अगर आप चाहें तो इसे सिर्फ पानी से भी वॉश कर सकते हैं, नहीं तो फिर आप थोड़ा सा शैम्पू लेकर हल्का हल्के हाथों से थोड़ा सा शैम्पू सिर्फ कीजिएगा अपने बालों पे। आप इस मास्क को वीक में एक दिन अप्लाई कीजिए और देखिए आपके बाल बहुत ही जल्दी मजबूत, घने और अगर आपको हेयर फॉल की समस्या हो रही है तो वो बिल्कुल बंद हो जाएगा। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।